आई अगली ख़वर में आपको बताते हैं एक ही युवक कैसे राइपूर की जगह जबलपूर पहुँच गया जल्दी घर पहुचने के लिए कारोबारी ने हवाई यात्रा का विकल्प चुना लेकिन विकल्प इतना भारी पड़ा की कारोबारी का गुच्सा चौथी आसमान पर पहुच गया था कारोबारी इंडिगो एयरलाइन की लापरवाही की कारण राइपूर की जगह जबलपूर के डुमना एयरपूर्ट पर पहुच गया कारोबारी ने हैदराबास से राइपूर के लिए इंडिगो एयरलाइन का टिकट बुक किया था कारोबारी समय पर हैदरावाद से फ्लाइट पर सवार भी हुआ था लेकिन जब फ्लाइट से उत्रा तब जाकर पता चला कि वह जबलपुर में है इसका एक बार एहसास सीट की अनबन को लेकर भी कारोबारी को हुआ था जिसकी सिकात कारोबारी ने एयरलाइन प्रबंधन से की इस दोरान एयरलाइन कर्मियो वायात्री के बीज विबात की सिती भी बनी रहे राइपुर निवासी विनए गोपालन के मताविक रविवार को हैदराबाद से राइपुर का इंडिगो एयरलाइन का एयर टिकट था ते समय पर हैदराबाद एयरपोर्ट पर अंदर पहुंचे प्रवेश द्टार पर पहले स्कैनिंग हुई टिकट की झात की गई उसके बाद बस से फ्लाइट तक गया ग्राउंड स्टाप में टिकट के जास्किय फ्लाइट में प्रवेश दिया लेकिन जिस फ्लाइट में बठाया वह जबलपूर जा रही थी इसका पता वी सफर में चला सिकायत पर एरलाइन का स्टाप को सुनने को तयार ही नहीं हुआ था यात्री के मताबिक हैदराबाद राइपूर के लिए उन्हें साथ एस सीट मिली थी फ्लाइट में सवार होने के कुछ देर बाद एक महिला यात्री आई उन्होंने साथ एस सीट अपनी बताई इस पर विवान का स्टाप आया दो लोगों की एक सीट होने पर एक को सीट नमबर पांच ये में बैठा दिया विवान के उडान भरकर आधे रास्ते में पहुँचने के बाद पता चला कि फ्लाइट जबलपूर की है कई जगज आज के बाद भी गलत फ्लाइट में सफर से रात में जबलपूर पहुचा यात्री परिसान होता रहा